अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है maqsood और आप देख रहे हैं आपका अपना channel techie help tips. WhatsApp की नई privacy policy से आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुके हैं और आप लोगों ने यह डिसीजन ले लिया है कि भैया अब हम WhatsApp को डिलीट कर देंगे। यहीं पे एक गुड न्यूज़ आई है, वो ये है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की काफ़ी पैनी नज़र है नई privacy policy पे, जल्द ही वो इसकी जांच करने वाला है। गवर्नमेंट ये भी देख रहा है कि WhatsApp की जो नई privacy policy है वो सिर्फ India में अप्लाई हो रही है, same as it is policy Europe में अप्लाई क्यों नहीं हो रही है। WhatsApp की नई प्राइवेसी जो पॉलिसी है वो 8 फरवरी से अप्लाई हो रही है और ये भी कहा जा रहा है कि अगर आपने इस पॉलिसी को एक्सेप्ट नहीं किया तो आपका अकाउंट 8 फरवरी के बाद WhatsApp से डिलीट हो जाएगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि गवर्नमेंट इस पे जो है अभी इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रही है, उसके साथ साथ उच्च स्तर पे जो है आपकी IT ministry के साथ भी बातचीत चल रही है। हम सब जानते हैं कि अभी इस टाइम पे भारत के अंदर डेटा प्रोटेक्शन को लेके कोई लॉ अवेलेबल नहीं है और हम ये भी जानते हैं कि डेटा प्रोटेक्शन जो लॉ है उसकी मंजूरी अभी संसद भवन से मिलना बाकी है। और हम ये भी जानते हैं कि इस बिल को बनने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, जल्द ही WhatsApp के अधिकारियों को पूछताछ के लिए बुलाया जा सकता है। और पूछने वाला जो सवाल है वो यही है कि भैया जो ये privacy policy है India के लिए अलग क्यों लागू होती है और यूरोपियन यूनियन के लिए अलग पॉलिसी आपने क्यों बनाया है, और क्या सच में इस privacy policy के तहत आपका जो डेटा है वो अदर कंपनीज के साथ शेयर किया जाएगा, चाहे वो फेसबुक हो या फिर कोई और कंपनी हो। तो देखने वाली बात यह होगी कि गवर्नमेंट इस पे और क्या एक्शन लेती है और कब हमें इन सवालों के जवाब मिलेंगे। WhatsApp कब ये सवालों के जवाब गवर्नमेंट को देगा जब गवर्नमेंट इनसे पूछेगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया और ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो आप इसको लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों को शेयर करें और बताएं कि गवर्नमेंट जल्दी इस पे एक्शन लेने वाली है। मेरा भी सवाल यही था कि गवर्नमेंट इस पे क्यों नहीं कुछ बोल रही है। एक अच्छी न्यूज आई है कि गवर्नमेंट जल्दी इस पे एक्शन लेगी।